Hello my dear friends, good morning. You are most welcome in my YouTube channel Adarsh Institute of English. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे महात्मा गांधी की एक बुक हिंद स्वराज के बारे में। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। हिंद स्वराज, इसका second title Indian home rule ये भी है। तो हिंद स्वराज या इंडियन होम रूल, ये जो बुक है वैसे तो छोटी सी बुक है, इसमें कुल तीन हज़ार वर्ड्स हैं, तीन हज़ार शब्दों की ये एक पुस्तक है हिंद स्वराज। महात्मा गांधी ने इसके लिए लिखा है। गांधी जी ने इसके लिए उन्नीस सौ नौ में लिखा था। उन्नीस सौ नौ में महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज को लिखा था और इस बुक में वह वर्णन करते हैं किसका, अपने विचारों का स्वराज के बारे में और मॉडर्न civilization के बारे में एंड मैकेनिज्म इसके बारे में। मतलब स्वराज के बारे में, स्वराज क्या है, मॉडर्न civilization ये क्या है और मैकेनाइजेशन ये क्या है, इन सब के बारे में डिस्कस करते हैं हिंद स्वराज में। और ही रोट दिस बुक, उन्होंने ये पुस्तक कब लिखी थी? जब वे लंदन से और साउथ अफ्रीका के लिए ट्रैवल कर रहे थे, लंदन से जा रहे थे साउथ अफ्रीका के लिए, तब एक शिप में बैठकर, जो कि एस एस किल्डोन और कासिल नाम का था, उसमें बैठकर जा रहे थे। तो मात्र दस दिनों में उन्होंने इस पुस्तक को लिख दिया था। उन्होंने इस पुस्तक को लिखना शुरू किया था थर्टीन नवंबर से, थर्टीन नवंबर से, और उन्होंने पुस्तक को लिखा था बाईस नवंबर तक। इस तरह से उन्होंने दस दिन के अंदर इस पुस्तक को लिख दिया था। और जब वो आ, मतलब दोनों हैंड से लिख सकते थे, जब वो एक हैंड उनका थोड़ा रेस्ट माँगता था तो सेकंड हैंड से लिखते थे, वो लेफ्ट और राइट दोनों हैंड से लिख सकते थे। इस तरह से इस पुस्तक को उन्होंने दोनों तरफ से या दोनों हैंड से लिखा है। और बात करें इस पुस्तक की पब्लिश की, तो ये पुस्तक जो है ओरिजिनली पब्लिश हुई थी उन्नीस सौ नौ में, और ये तो मैंने बता ही दिया दस दिन में ये उन्होंने लिख दी थी। उन्नीस सौ नौ में ये पब्लिश हुई थी। जो ओरिजिनली लिखी हुई थी ये थी पब्लिश जो हुई थी गुजराती भाषा में, जो कि उनकी मूल भाषा थी महात्मा गांधी जी की। उन्होंने गुजराती भाषा में से लिखा था और पब्लिश हुई थी इंडियन ओपिनियन में। ये उनकी एक पत्रिका थी, वहीं पर ये पुस्तक पब्लिश हुई थी। और इसे फ्रेंच भाषा में भी पब्लिश किया गया है और इंग्लिश ट्रांसलेशन हुआ था चौबीस मार्च उन्नीस सौ दस के लिए। और बात करें अगर ये हिंद स्वराज, ये हिंद स्वराज है क्या, तो महात्मा गांधी कहना चाहते हैं कि इट मीन्स, इसका मतलब ये है कि वी वांट, हम चाहते हैं इंग्लिश रूल, हम इंग्लिश रूल चाहते हैं विदाउट द इंग्लिश, मतलब इंग्लिश मैन या बिना अंग्रेज़ों के अंग्रेजी रूल चाहते हैं। अगर ऐसा होगा तो वो होगा स्वराज।
और क्योंकि उन्होंने कहा था अगर इंग्लिश में अंग्रेज़ों के रूल से हम लोग चलेंगे, उन्हीं के रूल मानेंगे, तो ये हिंदुस्तान नहीं हो जाएगा इंग्लिस्तान। तो ये थी थोड़ी सी जानकारी हिंद स्वराज के बारे में। अब देखते हैं इसका आगे का पार्ट, जैसे कि लिखा हुआ है चैप्टर नंबर थर्टीन के बारे में डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। ऑल चैप्टर्स की बात करें तो सभी चैप्टर्स हैं इसमें ट्वेंटी, बीस सभी चैप्टर्स हैं इसमें। और जो चैप्टर नंबर थर्टीन है, वैसे तो पूरी पुस्तक जो है कन्वर्सेशन के रूप में दिखाई गई है। कन्वर्सेशन जैसे एक रीडर है जो उनकी इस पुस्तक को पढ़ता है वो, और एडिटर जो स्वयं महात्मा गांधी हैं, इन दोनों के बीच में जो डिस्कस है उसके बारे में बताया गया है। तो इस तरह से कहते हैं, कह सकते हैं conversational between reader and Mahatma Gandhi. तो अगर हम लोग बात करें इसके, इस चैप्टर के बारे में जिसका नाम है व्हाट इज civilization. Chapter जो है थर्टीन, ये लिखने को जो ध्यान नहीं रहा, what is civilization, what is civilization, यह है chapter number thirteen. Chapter number thirteen है व्हाट इज civilization. हम लोग आज इसके बारे में बात करेंगे। तो जो चैप्टर है व्हाट इज civilization, ये जब वार्तालाप होती है रीडर की और एडिटर की, तो वार्तालाप जो स्टार्ट होती है तो रीडर और एडिटर, सबसे पहले रीडर कहता है कि सभ्यता की बात करता है कि गांधी जी ये बताइए सभ्यता है क्या। तो गांधी जी बताते हैं, पहले बताते हैं भारत के बारे में, कहते हैं गांधी जी कहते हैं कि भारत की सभ्यता महान है, भारत की सभ्यता हमारे देश की सबसे बेस्ट सभ्यता है। अब वो उदाहरण देते हैं, फिर कहते हैं जैसे मान लीजिए अगर जो है बात की जाए सभ्यता की तो रोम की सभ्यता है, ग्रीक की सभ्यता है, मिस्र की सभ्यता है, फ्रांस की सभ्यता है, इन सब और जापान की सभ्यता है, इन सारी सभ्यताओं की वो बात करते हैं। तो एक एक करके सबके बारे में बताते हैं। वो कहते हैं जैसे रोम की सभ्यता है, रोम की सभ्यता पहले अच्छी थी, लेकिन अब जो है रोम की सभ्यता नष्ट हो चुकी है, बेकार हो चुकी है। और ग्रीक जो है सभ्यता, ग्रीक की सभ्यता की बात की जाए तो ग्रीक की सभ्यता तो वैसे ही नष्ट हो चुकी है। और जो मिस्र की सभ्यता है, मिस्र की सभ्यता एक समय ऐसा था कि सभ्यता का सरताज कहा जाता था मिस्र की सभ्यता के लिए, लेकिन आज भी ऐसा नहीं है, सारी सभ्यता मिट्टी में मिल गई। फ्रांस की सभ्यता की बात करें, ये भी सभ्यता बेकार हो गई। और जापान की सभ्यता, ये भी बहुत अच्छी सभ्यता थी, लेकिन ये जो है सभ्यता जो वेस्टर्न सभ्यता है उसकी गुलाम हो चुकी है। इस तरह से बहुत सारे देशों का वो एग्जाम्पल देते हैं और कहते हैं कि ये सारी सभ्यताएँ अब नष्ट हो चुकी हैं, लेकिन जो हमारी सभ्यता है वो लगातार अब भी बने हुए है। भारत पर वो ये बताते हैं कि भारत की सभ्यता ऐसी है कि भारत की सभ्यता पर लगातार आरोप भी लगते लगते हुए आए हैं, लेकिन भारत की सभ्यता आज भी बने हुए है, अपने आप को बनाए हुए, निरंतरता बनाए हुए है। और फिर बात करते हैं वो इंसानों के बारे में कहते हैं इंसान जो है आधुनिक सभ्यता जो है आज की उसका शिकार होता चला जा रहा है। लगातार उसे पता भी नहीं चलता है किस तरह से वो अपनी प्राचीन संस्कृता संस्कृति को भूल भी मतलब भूल रहा है और नई सभ्यता को अपनाना चाहता है। फिर बात करते हैं वो अमीर गरीब की। कहते हैं पहले के जो अमीर थे और मतलब जो अमीर गरीब लोग होते हैं, जो जितने अमीर लोग होंगे वो उतने ही धन के लालची होंगे, अधिक से अधिक उन्हें धन का जो है एगर होंगे, धन को चाहेंगे और इस टेंशन में उन्हें रात भर नींद भी नहीं आएगी क्योंकि उनकी लगातार लालसा रहती है धन कमाने की। ऐसे लोग भी सभ्यता को नष्ट करना चाहते हैं क्योंकि उनका कार्य जो है, उनका जो पर्पज़ है केवल धन कमाना होता है। और जो गरीब लोग हैं वो ऐसा नहीं करते हैं, वो अपनी सभ्यता पर विशेष ध्यान देते हैं। पहले के जो लोग हुआ करते थे वो कहते हैं कि पहले के जो लोग हुआ करते थे, जैसे वो कहता है पहले तो रीडर कि आजकल के जो वकील हैं या फिर जो डॉक्टर्स हैं, इन सबने देश को बर्बाद कर दिया है। तो इसके बाद में गांधी जी बताते हैं कि ऐसा नहीं है। पहले ये बताते हैं, कहते हैं जो पहले के वकील हुआ करते थे वो वकील नहीं थे, आजकल तो वकील जो हैं लुटेरे हैं। पहले के जो वकील थे वो सलाहकार थे, वकील नहीं थे सलाहकार थे। डॉक्टर्स जो थे वो डॉक्टर नहीं थे, वैद्य थे, इनकी कोई फीस भी नहीं थी। आजकल के डॉक्टर या वकील ये तो लूट लेते हैं आदमी को, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी हैं। और अगर बात की जाए आधुनिकता की, तो वे जो लोग अपने संसार को, जैसे जो मॉडर्निज्म है, ये हमारा जो संसार है इसे नष्ट कर रहा है लगातार। जैसे आपने इंटरमीडिएट में एक लेसन पढ़ा होगा, द हेरिटेज ऑफ इंडिया, एक लेसन है the heritage of India, the heritage of India, class intermediate में लेसन है ये यूपी बोर्ड में, जो कि लिखा है ए एल बासम ने। इस लेसन में महात्मा गांधी ने इसी जो है चैप्टर के बारे में डिस्कस किया है। चैप्टर नंबर लास्ट है ये। तो वो इस चैप्टर के बारे में ये बताते हैं, कहते हैं कि जो हिंदू civilization है will retain its continuity, Hindu सभ्यता जो है अपनी सभ्यता को बना कर रखेगी। तो वो ये कहते हैं कि हिंदू सभ्यता जो है अपनी निरंतरता को बना कर रखेगी। जैसे कि हमारी जो सभ्यता है, civilization है, इसमें बहुत कुछ है। हमारी सभ्यता के अंदर जो भारत की जो हमारी प्राचीन पुस्तकें हैं, महाभारत है, रामायण है, उपनिषद है और गायत्री मंत्र ये भी कह सकते हैं, ये सारी वस्तुएँ आती हैं। तो हिंदू सभ्यता इन सारी वस्तुओं को बनाकर रखेगी। भारत के जो लोग हैं, अब भी जो कर्म प्रधान लोग हैं, वो अब भी भागवत गीता से प्रेरणा लेते हैं और उपनिषद से जो है विचारशील लोग हैं, वो प्रेरणा लेते हैं। और इस तरह से भारत की सभ्यता जो है अपने आप को बनाकर रखती है। बाद में ये भी कहते हैं कि हमारी जो पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली भारत है, इसने बहुत सारी समस्याओं का सामना किया है और इसकी जो सभ्यता है, इस पर बहुत सारी जो है मुसीबतें आई हैं, लेकिन इसने अपनी निरंतरता को नहीं खोया है। और गांधी जी थोड़ा कास्ट के बारे में बात करते हैं, कहते हैं जो भारत की जो मतलब जो कास्ट सिस्टम है हमारे भारत का, ये हमारे देश को खोखला कर रहा है। तो जो रीडर है, इतनी बात के बाद में महात्मा गांधी से ये कहता है कि महात्मा गांधी जी ये बताओ, पहले की जो प्रथाएं थीं, आप कह रहे हैं कि प्राचीन सभ्यता महान है, हमारे देश की सभ्यता अब भी बनी हुई है, यानी और आपने अभी आपने उदाहरण दिया कि रोम की सभ्यता, ग्रीक की, मिस्र की, फ्रांस की, जापान की, ये सारी सभ्यता अब नष्ट हो चुकी हैं। तो हमारे देश की जो प्रथा है पहले की, या सभ्यता है, या कह सकते हैं जो प्रथा चली आ रही है, सती प्रथा है, बाल विवाह है, ये ये भी तो हमारे देश के लिए बहुत हानिकारक कुरीतियाँ हैं। तो गांधी जी कहते हैं ये बात तो ठीक है, जो हमारी पहले की सती प्रथा थी, बाल विवाह था, मैं मानता हूँ ये चीज़ गलत है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ और जैसे सती प्रथा अब तो इसका भी अंत हो ही रहा है या हो चुका है, बाल विवाह, लेकिन जो है ये कुरीतियाँ तो हैं, लेकिन हमारी सभ्यता जो है इतनी महान है कि कुछ कुरीतियों का हमारी सभ्यता पर कोई असर नहीं पड़ता, हम अपनी सभ्यता को छोड़ नहीं सकते। और जो है जैसे कि आज की जो वर्तमान पीढ़ी है, जो वर्तमान पीढ़ी है आज की, वह जो आज की कंडीशन है उसे अपना रही है। जैसे ये पुराने समय के लोग हैं, अब जो आज के नए समय के लोग हैं, तो जो नए समय के लोग हैं, ये ये जो नए समय के लोग हैं, ये पुरानी संस्कृतियाँ हैं इसे छोड़कर नहीं अपना रहे हैं, लेकिन तब भी जो हमारी कल्चरल ट्रेडिशन है, सांस्कृतिक परंपरा है, लोग उसे नहीं भूल सकते, वो लगातार जारी है और अब भी हम अपनी प्राचीन संस्कृता संस्कृति को नहीं भूल सकते। तो गांधी जी ये जो civilization है इसी के बारे में बताते हैं इस चैप्टर में कि किस तरह से हमारी सभ्यता जो है आज भी कायम है और उस सभ्यता को हम नहीं भूल सकते। तो my dear friends, ये था चैप्टर नंबर थर्टीन, जिसमें रीडर और जिसे कहते हैं पाठक और एडिटर संपादक, जिस जो कि स्वयं महात्मा गांधी हैं, इन दोनों के बीच में वार्तालाप होती है। तो जिसमें रीडर क्वेश्चन करता है और गांधी जी उसके बारे में आंसर देते हैं। रीडर पूछता है सभ्यता के बारे में, उन सभी आंसर को देते हैं महात्मा गांधी। ये थी आज की वीडियो। Thanks for watching. धन्यवाद दोस्तों।